नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का भारत के सबसे बड़े ऑनलाइन चैनल Unacademy पर और भारत के सबसे बड़े ऑनलाइन चैनल Unacademy के ग्रुप यानी कि wifistudy पे आप जुड़े हैं। शाम को चार बज चुके हैं दोस्तों और ये वीकेंड सेशन है और वीकेंड सेशन में हम लोग आपके लिए लेकर आए हैं, यानी कि मैं अपनी टीम के साथ लेकर आया हूँ ज्वालामुखी का ये चैप्टर और उम्मीद करता हूँ कि ये टॉपिक जो है वो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा और आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा। दोस्तों ज्योग्राफी तो आप लोग पहले कहीं ना कहीं किसी ना किसी टीचर से पढ़ते ही होंगे और काफ़ी कुछ जाना भी होगा। ज्वालामुखी का चैप्टर भी आपने पढ़ा होगा और बहुत कुछ जाना भी होगा, लेकिन आज हम ज्वालामुखी को सामान्य भाषा में देखेंगे, सामान्य भाषा में समझेंगे कि ज्वालामुखी है क्या और ज्वालामुखी का कार्य क्या है। ठीक है दोस्तों, अगर ज्वालामुखी के बारे में हम बात करें तो पृथ्वी के अंतर्जात बल यानी कि आपका एंडोजेनेटिक फोर्स जिसको आप कहते हैं, आप जानते हैं पृथ्वी के निर्माण में दो प्रकार के जो बल हैं वो कार्य कर रहे थे, एक आपका एक्सोजेनेटिक फोर्स और दूसरा है आपका एंडोजेनेटिक फोर्स, यानी कि एक अंतर्जात बल और एक बहिर्जात बल। जब अंतर्जात बल के बारे में हम बात करते हैं तो दो प्रकार के बल यानी कि दो प्रकार के टू टाइप्स ऑफ फोर्सेस के बारे में हम बात करते हैं और टू टाइप ऑफ फोर्स जो है उसमें एक आपका अर्थक्वेक है और दूसरा आपका volcano. तो अर्थक्वेक के तो नहीं, लेकिन आज हम volcano के बारे में आपके साथ चर्चा करेंगे और volcano के बारे में चर्चा करते हुए हम आगे की तरफ बढ़ेंगे। तो फटाफट सभी लोग ऑनलाइन आ जाइए और शेयर कर दीजिए इस क्लास को अपने सारे फ्रेंड्स के साथ, जो भी आपके नोन हैं, जो भी आपके डियर वंस हैं, उनके साथ इस क्लास को शेयर कर दीजिए कि वो इस क्लास का लाभ उठा सकें और ज़्यादा से ज़्यादा क्लास को शेयर करते हुए आप लोग, ठीक है ना, सभी के साथ शेयर कर दीजिए, लाइक शेयर कर दीजिए कि आप लोग को इस क्लास का लाभ ही मिले, कि सरल शब्दों में हम समझें volcano के बारे में। ठीक है, तो दोस्तों volcano के बारे में अगर हम बात करें तो volcano की घटना कैसे होती है। कहा जाता है कि पृथ्वी जब अपने अक्ष पर घूर्णन करती है तो पृथ्वी के अंदर के जो भी लेयर हैं, जैसे सबसे ऊपर क्रस्ट, फिर मेंटल, फिर कोर, तीनों के घनत्व में काफी अंतर होता है और घनत्व में अंतर होने के चलते पृथ्वी के घूर्णन के कारण इनके अंदर के जो परतें हैं उनमें भी घूर्णन होता है और घूर्णन के कारण इनमें बनता है घर्षण बल यानी कि फ्रिक्शनल फोर्स। और फ्रिक्शनल फोर्स के कारण ही क्या होता है, यहाँ जनरेट होती है क्या, हीट यानी कि उष्मा। जस्ट वैसे ही जैसे कि आप मान लीजिए कि आपका ये हाथ है और ये हाथ ही मान लीजिए कि पृथ्वी का एक परत है और दूसरा परत है और इसके बीच में घर्षण बल हो रहा है। एक बार घर्षण करके तो देखिए, तो यहाँ क्या जनरेट हो गई, यहाँ हो गई उष्मा। वैसे ही पृथ्वी के परतों के अंदर जब घर्षण होता है तो वहां जनरेट हो जाती है उष्मा और यही उष्मा जो है जब पृथ्वी के बाहर निकलती है तो बाहर निकलने की प्रक्रिया में यहां से lava के रूप में बाहर निकलती है और इसी को हम ज्वालामुखी के रूप में जानते हैं। और ये जो पूरी प्रक्रिया है यानी कि magma चैम्बर से लेकर आपके बाहर lava निकलने की पूरी प्रक्रिया है, इसी को हम कहते हैं वोल्केनिज्म या ज्वालामुखीता। इसी पर हम पूरा चर्चा करेंगे, ठीक है ना। ठीक है ना, सभी का स्वागत है, सभी का अभिनंदन है। दीपिका, विशाल चौहान, निकिता गोरंग, ठीक है ना। सभी का, सभी का स्वागत है, सभी का अभिनंदन है, ठीक है ना। तो हम इस पर हम बात करेंगे और इस टॉपिक को समझेंगे। जब तक इस टॉपिक को समझे, जब तक आप इस क्लास को शेयर करो, तब तक मैं अपने बारे में बता दूं दोस्तों, मेरा नाम anup upadhyay है, मैं आपका मेंटर और कोच हूं सिविल सर्विस एग्जाम के लिए। More than 6 year teaching experience हो चुका है मुझे, ज्योग्राफी, एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी और करंट अफेयर्स, ठीक है। Expert in exam planning and strategy, mentor 20,000 plus student, selection 300 plus student in IAS और स्टेट psc एग्जाम, 300 से ज़्यादा आईएएस और स्टेट psc एग्जाम में मेरे पढ़ाए हुए स्टूडेंट जो है वो सेलेक्ट हो चुके हैं। इसके अलावा हम बात करें दोस्तों तो इस समय आप जुड़े हैं इंडिया के लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म uppsc और यूपी ट्रिपल एस सी के साथ, और इस पे प्लस के सब्सक्रिप्शन लेने पे आपको अनलिमिटेड लाइव और रिकॉर्डेड सेशन इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स के साथ देखने को मिलता है। अब जैसे मेरी फ्री क्लासेस हैं या मेरी पेड क्लासेस हैं, इसको देखने के लिए आपको क्या करना होगा, आप सभी के मोबाइल में दोस्तों Unacademy का लर्निंग ऐप जरूर होगा। आपने या तो एडमिशन ले लिया होगा या एडमिशन लेने का प्लान कर रहे हैं, ठीक है। मुझे बिल्कुल ये मतलब नहीं है कि आपने किसका कोड यूज किया है या किसका कोड यूज करेंगे, मैं बस ये जानता हूं कि आप Unacademy के स्टूडेंट हैं और Unacademy के स्टूडेंट होने के नाते मैं Unacademy का एजुकेटर हूं, तो मेरी प्राथमिकता बन जाती है कि मैं Unacademy के हर स्टूडेंट के साथ समान रूप से व्यवहार करूं। तो समान रूप से व्यवहार कैसे होगा? अगर आपने Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड किया तो Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड करके आप सबसे पहले तो अपलोड अपडेट कर दीजिए कि जो भी नए फीचर्स हैं उस नए फीचर्स के बारे में आप सभी को जानकारी मिल जाए। उसके बाद क्या करना है दोस्तों, अगर आप नए हैं तो Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड करके अपना मोबाइल नंबर डालिए और रजिस्टर्ड कर लीजिए और uppsc और यूपी ट्रिपल एस सी गोल में चले जाइए, ठीक है। uppsc, UP triple S C गोल पे जाने के बाद आपको क्या करना है, मेरा नाम सर्च कर लीजिएगा, A N U P Anup Upadhyay, U P A D H Y A Y, इस नाम का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए कि आपको सर्च करने में कोई दिक्कत नहीं होगा। आप क्या कीजिएगा, इस नाम का आप जो है वो सर्च कर लीजिएगा और सर्च करने के बाद आप मुझे फॉलो कर लीजिएगा, ठीक है। अगर आप प्लस के स्टूडेंट हैं तो प्लस के थ्रू चले जाइए और फ्री लाइव क्लासेस देखना चाहते हैं तो भी यहाँ से आप फ्री लाइव क्लासेस देख सकते हैं। आपको एक अनलॉक कोड डालना होगा और मेरा अनलॉक कोड जो है, जो कि आपको फ्री क्लासेस देखने में हेल्प करेगा, वो है अनूप टेन। तो अनूप टेन अनलॉक कोड डालकर आप फ्री क्लासेस जो है वो देख सकते हैं। दोस्तों कुछ ऑफर्स हैं, जैसे कि uppsc और यूपी ट्रिपल एस सी का अगर आप ऑफर देखेंगे, अगर आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहेंगे तो 24 महीने का सब्सक्रिप्शन है, जिसमें आप 24 महीने का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो 3 महीने का आपको फ्री क्लासेस मिलता है। अगर आप 12 महीने का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको 2 महीने का uppsc का फ्री क्लासेस मिलता है और 24 महीने पे एसएससी के 3 महीने के फ्री क्लासेस मिलते हैं। फी के बारे में बात करें दोस्तों तो इसका फीस 24 महीने का uppsc और यूपी ट्रिपल एस सी का चौरासी सौ रुपये यानी कि एटी फोर हंड्रेड, बारह महीने का सात हजार रुपये, छह महीने का पाँच हजार छह सौ रुपये, तीन महीने का तीन हजार पाँच सौ रुपये और एक महीने का चौदह सौ रुपये है। लेकिन जैसे ही आप कोड यूज करोगे क्या A N U P one zero Anup ten, तो वैसे ही आपके फी में आपको डिस्काउंट मिल जाएगा और डिस्काउंट के साथ जो भी फैसिलिटीज है इन सारे फैसिलिटीज का आप क्या कर सकते हैं, लाभ उठा सकते हैं। लाइक शेयर करते रहिए, दबा के लाइक शेयर करते रहिए और विश्वास मानिए कि volcano को हम जितने साधारण शब्दों में, जितने देशज शब्दों में पढ़ेंगे, उतना देशज शब्दों में आपने volcano को नहीं पढ़ा होगा। आपको एकदम दिखने लगेगा ज्वालामुखी की होने वाली घटनाएं जो हैं वो आपके आंख के सामने चलने लगेगी। बस मेरे साथ बने रहिएगा। दोस्तों प्राइस हाइक्स हो रहा बहुत जल्दी यूपीपीएससी और यूपी ट्रिपल एससी के सब्सक्रिप्शन पे, तो आपको क्या करना है कि समय रहते ही क्या करना है, इसका सब्सक्रिप्शन ले लेना है, ठीक है। इसके अलावा हम बात करें दोस्तों तो फतेह यूपीपीएससी स्कॉलरशिप टेस्ट है, जिसमें कि आप हर संडे को ग्यारह बजे जो है आप स्कॉलरशिप टेस्ट दे सकते हैं, जिसमें रैंक वन को हंड्रेड परसेंट, रैंक टू और थ्री को फिफ्टी परसेंट और रैंक फोर टू ट्वेंटी फाइव को ट्वेंटी फाइव परसेंट जो है वो Unacademy अपने तरफ से स्कॉलरशिप देगा। जो मैं फ्री क्लासेस के बारे में आपसे बात कर रहा था दोस्तों, तो फ्री क्लासेस कैसे देख सकते हैं? रोज रात को नौ बजे Unacademy के प्लेटफॉर्म पर, लर्निंग प्लेटफॉर्म पर मेरी हिस्ट्री की फ्री क्लासेस आती है, जो कि पंद्रह सौ प्लस कोर्स, जो आपके पंद्रह सौ प्लस आपके क्वेश्चंस हैं उस पर हम काम कर रहे हैं। और ये क्वेश्चन आपके I S, PCS, R O, A R O, UP triple S C PET, S I, group D या जो भी आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उन सभी एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो आप क्या कर सकते हैं, इसके साथ चल सकते हैं कि आपकी तैयारी जो है शानदार, शानदार, जबरदस्त और जिंदाबाद वाले रूप में हो। दूसरा, ज्योग्राफी की जो क्लासेस है, ज्योग्राफी के एमसीक्यू वो रोज दोपहर दो बजे आता है। अभी वही हम खत्म करके बस इस क्लास को स्टार्ट किए हैं, जिसमें हम ज्योग्राफी के पंद्रह सौ प्लस क्वेश्चन एनसीईआरटी बेस्ड लेते हैं और हिस्ट्री के जो क्वेश्चन है वो विपिन चंद्रा, स्पेक्ट्रम और एनसीईआरटी बेस्ड हैं, ठीक है। तो ये भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा इंडियन पॉलिटी के 1500 प्लस क्वेश्चन पे जो है वो रोज सुबह ग्यारह बजे प्रोग्राम है, जिसमें हम की एम लक्ष्मीकांत बेस्ड हिंदी और इंग्लिश, मेरी जो भी क्लासेस होंगी वो बाइलिंगुअल क्लासेस होती हैं, जिसमें हम हिंदी और इंग्लिश दोनों में काम करते हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों में बात करते हैं, दोनों में आपकी क्लासेस होती है। तो ये सब फायदे हैं, इन सब फायदों का आपको क्या करना है, लाभ लेना है, ठीक है ना। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को, और स्टार्ट करते हुए आज के सेशन को हम देखें कि volcano क्या है, ज्वालामुखीता क्या है, इस पर हम चर्चा करते हैं, ठीक है ना। सभी को मेरी आवाज क्लियर आ रही है ना? किसी को किसी प्रकार की समस्या तो नहीं? लाइक शेयर करते रहिएगा, ठीक है। तो हम बात कर रहे हैं किस पे, ज्वालामुखी। तो ज्वालामुखी के बारे में बात करें दोस्तों तो आपके स्क्रीन पर यह ज्वालामुखी की घटना जो है दिख रही है, ठीक है ना। तो ज्वालामुखी के बारे में हम बात करें तो सबसे पहले तो आप जान जाइए कि पृथ्वी का वो स्थान, ठीक है ना, पृथ्वी में वो स्थान जो कि आपका छिद्र अथवा खुला हुआ होता है, जिससे पृथ्वी के अंदर का जो ताप, तप्त भाग से गैस, तरल, lava, जल, चट्टान आदि के टुकड़े जो हैं वो पृथ्वी के बाहर धरातल पर आते हैं, ठीक है ना।
और ज्वालामुखी उद्गार से निर्मित स्थलाकृतियां उद्गार की प्रवृत्ति तथा निश्चित पदार्थों के प्रकार पर निर्भर करती हैं, ठीक है ना। तो पृथ्वी की वो स्थान, मान लीजिए पृथ्वी का कोई छिद्र हो जहां से पृथ्वी के अंदर का जो तप्त उष्मा है वो पृथ्वी के बाहर आए और उस तप्त उष्मा के साथ जो आपके धूल कण, जल वाष्प और जो भी आपके अंदर के जो मिनरल्स हैं वो सब गलन गलित अवस्था में जो है पृथ्वी के बाहर आए, ये सारी जो प्रक्रिया है इसी को हम क्या कहते हैं, ज्वालामुखीता की प्रक्रिया कहते हैं, ठीक है ना। अब ज्वालामुखी विस्फोट के कारणों के ऊपर हम बात करें कि ज्वालामुखी विस्फोट के कारण क्या है, ठीक है, ठीक है ना। तो ज्वालामुखी विस्फोट के बारे में बात करें तो ज्वालामुखियों का जन्म पृथ्वी के आंतरिक भागों में होता है जिसे हम प्रत्यक्ष रूप से नहीं देख पाते हैं। अतः ज्वालामुखी विस्फोट के विभिन्न चरणों को ढूंढने के लिए हम, हम बाहरी तथ्यों का सहारा लेना पड़ता है और इन बाहरी तथ्यों के आधार पर ज्वालामुखी विस्फोट के लिए उत्तरदायी जिन कारणों का पता चलता है वो कारण जो है आपके निम्नलिखित। अब देखिए एक चीज बात हम बात करते हैं कि ज्वालामुखी की जो घटनाएं होती हैं वो तो हम ये नहीं देख पाते हैं कि किस प्रकार होती है, तो इसको एक बार समझना है। आप पृथ्वी के लेयर्स के बारे में आप जानते हैं कि पृथ्वी का जो सबसे ऊपर का लेयर है उस लेयर को हम क्या कहते हैं, ये मान लीजिए कि आपकी पृथ्वी है, तो पृथ्वी के सबसे ऊपर का लेयर इसको हम क्या कहते हैं, क्रस्ट कहते हैं। जस्ट इसके नीचे का जो लेयर है इसे हम क्या कहते हैं, मेंटल कहते हैं। उसके ऊपर नीचे का जो लेयर है इसे हम क्या कहते हैं, कोर कहते हैं, आउटर कोर। और उसके अंदर का जो लेयर है इसे हम क्या कहते हैं, इनर कोर कहते हैं, है ना। ये आपके पृथ्वी के ऊपर का लेयर। अब जो आपका क्रस्ट है इस क्रस्ट से लगभग 100 से 150 किलोमीटर नीचे की तरफ हम जाते हैं तो हमें क्या मिलता है, एक लेयर जिसको हम कहते हैं दुर्बलता मंडल यानी कि एस्थेनोस्फीयर, ठीक है ना, ठीक है ना। क्या है कि इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं दुर्बलता मंडल यानी कि एस्थेनोस्फीयर। अब मैंने कहा कि ये सारे के सारे जो लेयर हैं इस सभी के घनत्व में हमें अंतर यानी कि सभी के डेंसिटी में हमें अंतर देखने को मिलता है। घनत्व में अंतर मिलने के कारण हम क्या देखते हैं कि ये सारे जो हैं जब पृथ्वी अपने अक्ष पर घूर्णन करती है, यानी कि पृथ्वी अपने अक्ष पर कैसे घूर्णन कर रही है, वेस्ट टू ईस्ट जब घूर्णन कर रही है, तो ये जितने भी लेयर हैं ये भी क्या करते हैं कि उसके साथ साथ क्या कर रहे हैं, घूर्णन कर रहे हैं। अब जब घूर्णन कर रहे हैं तो इसके बीच में क्या होता है, इन हर परतों के बीच में एक फोर्स जनित होता है जिसको कि हम क्या कहते हैं, एक बल जनित होता है जिसको कि हम घर्षण बल या फ्रिक्शनल फोर्स कहते हैं। और इस घर्षण बल के कारण क्या होता है कि ऊष्मा जनरेट हुआ। अब इस ऊष्मा को पृथ्वी से बाहर निकलना है, ठीक है ना। जैसे कि हम मान लेते हैं कि आप अपने घर में एक उदाहरण ले लेते हैं कि अगर आपको ज्वालामुखी का उदाहरण लेना है तो आप क्या कर सकते हैं, अपने घर में मान सकते हैं जैसे कि कुकर है। अब कुकर के नीचे आप क्या कर रहे हैं, आग लगा रहे हैं। अब कुकर के नीचे से आपने आग लगा लिया और ऊपर से आपने ढक्कन लगा दिया, ठीक है। तो उसके आ, जो अंदर जो भाप है उसको निकलने का एक स्थान चाहिए, और वो भाप कैसे निकलता है? आपका जो कुकर के ऊपर जो सीटी लगी होती है वहां से निकलता है। मान लीजिए कि आपने कुकर की सीटी को बंद कर दिया तो क्या होगा, जो सेफ्टी वॉल्व है वो सेफ्टी वॉल्व जो है वो फूट जाएगा और वहां से क्या होगा, आपका भाप निकल जाएगा। मान लीजिए कि सेफ्टी वॉल्व भी नहीं फूटा तो क्या होगा, है ना, क्या होगा, सेफ्टी वॉल्व भी नहीं फूटा तो कुकर जो है वो ब्लास्ट कर जाएगा। सेम पृथ्वी के ऊपर अगर हम बात करें तो पृथ्वी के अंदर घर्षण बल होने के कारण जो है जो आपका उष्मा जनरेट होता है उस उष्मा को निकलने के लिए पृथ्वी पर एक स्थान चाहिए, और जिस स्थान से ये निकलता है उस स्थान को हम जो, जो है वो ज्वालामुखी का छिद्र है जहां से निकलता है। ठीक है, अगर जिस प्रकार हमने कुकर का उदाहरण लिया और हमने कहा कि कुकर अगर में से अगर गैस ना निकले, उसका सेफ्टी वॉल ना काम करे तो कुकर जो है विस्फोट कर सकता है। वैसे ही अगर पृथ्वी में भी इस प्रकार की घटना ना हो, अगर ज्वालामुखी की घटना ना हो तो क्या हो सकता है, पृथ्वी के अंत पर भी विस्फोट हो सकता है। इसलिए अगर कुल हम मिला के बात कहें तो ये जो घटना है, जो अंतर्जनित बल की जो घटना है, जो कि आपकी ज्वालामुखी की घटना है, वो घटना क्या है, वो पृथ्वी के लिए अगर हम देखें तो ये आपका सकारात्मक रूप से होने वाली घटना है, सकारात्मक रूप से काम करने वाली घटना है। ठीक है ना। तो सबसे पहला जो कारण हमने देखा, हम क्या बात कर रहे हैं कि भूगर्भ में अत्यधिक ताप का होना। तो पृथ्वी के भूगर्भ में अत्यधिक तापमान होता है और यह उच्च तापमान वहां पर पाए जाने वाली रेडियोधर्मी पदार्थों के विघटन के द्वारा होता है। अब जो हम एस्थेनोस्फीयर के बारे में हम बात कर रहे थे तो इस एस्थेनोस्फीयर पे क्या है, आपके रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स है, और इस रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स के अंदर क्या होता है, उष्मा बहुत ज्यादा जनरेट हो जाता है। ठीक है ना। अब इस रासायनिक प्रक्रमों तथा ऊपरी दबाव के कारण साधारणतः 32 मीटर की गहराई पर 1 डिग्री सेल्सियस के आसपास से तापमान बढ़ जाता है, और इस प्रकार जैसे जैसे हम गहरे में जाते हैं वैसे वैसे पदार्थ जो है वो पिघलने लगते हैं और भूतल के कमजोर भागों को तोड़कर वो क्या होते हैं, बाहर की तरफ निकल जाते हैं, और इस घटना को हम ज्वालामुखी विस्फोट की घटना कहते हैं। क्या कहते हैं मेरे दोस्त, इसी को हम ज्वालामुखी विस्फोट की घटना कहते हैं। अब पृथ्वी में आप देखेंगे कि एक चैम्बर होता है जो कि आपके स्क्रीन पर जो है ये चैम्बर नजर आ रहा होगा, ठीक है ना। ये पृथ्वी के में जो है एक चैम्बर होता है जिसको कि हम magma चैम्बर कहते हैं, और magma चैम्बर में, ठीक है ना, क्या कहते हैं हम इसको, हम इसको magma चैम्बर कहते हैं, ठीक है ना। तो आपके स्क्रीन पर दिख रहा है, और ये magma चैम्बर आप समझ लीजिए कि सेम वैसा ही होता है जैसे कि आपके घर में जो मिट्टी का चूल्हा होगा, तो मिट्टी के चूल्हे का आप स्ट्रक्चर अगर आप देखोगे, मैं पेन चेंज करता हूं, ठीक है ना। मान लीजिए कि आपने घर में देखा कि मिट्टी का एक चूल्हा है, ठीक है ना, ठीक है, और ये मिट्टी के चूल्हे पे यहां मान लीजिए, तो ये समझ लीजिए जैसे आप यहां से आग लगा रहे हो तो यहाँ आग बना हुआ है, और ये धीरे धीरे क्या होता है यहाँ से बाहर की तरफ निकलता रहता है, तो यहाँ आग। वैसे ही हम देखते हैं पृथ्वी के अंदर एस्थेनोस्फीयर के ऊपर magma चंदर, चैम्बर होता है जहां का तापमान अत्यधिक होता है, और यहां से गलित पदार्थ जो है वो पृथ्वी के बाहर, ठीक है ना, यहां से जहां से भी कमजोर स्थल निकलता है वहां से ये बाहर की तरफ निकलते रहते हैं, ठीक है ना। अब जैसे कि इस इमेज के माध्यम से हम समझ सकते हैं, ये इमेज में मान लीजिए कि ये स्थान जो है, यहां मान लीजिए कि आपका magma चैम्बर है, ठीक है ना, क्या है? magma चैम्बर है इस स्थान पर। और ये आपका जो है, ये आपका नली है, जिस नली से आपका जो है lava जो है ज्वालामुखी के रूप में आपका ये जो lava जो है ये बाहर की तरफ निकलती है। ज्वालामुखी की पूरी प्रक्रिया है, ठीक है ना। अब पृथ्वी के अंदर ये जहां जहां आपका जमा हो जाता है तो पृथ्वी के अंदर जो है अलग अलग प्रकार के ले आपके जो है आ, लेयर्स बन जाते हैं, अलग प्रकार के जो है आपका निर्माण करते हैं, और इसी नली से जो है ये बाहर की तरफ निकल जाता है, जिसके बारे में अभी थोड़ी देर में हम चलकर पढ़ेंगे। दूसरा जो भाग है वो है आपका कमजोर भूमि का कमजोर हो जाना, ठीक है ना, ज्वालामुखी घटनाओं में। तो ज्वालामुखी विस्फोट के लिए अगर हम बात कर रहे हैं तो कमजोर भूभाग का होना अति आवश्यक है, ठीक है ना। ज्वालामुखी पर्वतों का विश्व वितरण देखने से स्पष्ट हो जाता है कि संसार के कमजोर भूभागों में ज्वालामुखी के निकट संबंध है। प्रशांत महासागर के तटीय भाग, पश्चिमी द्वीप समूह और एंडीज पर्वत क्षेत्र इस तथ्य का प्रमाण देते हैं। तीसरा, गैसों की उपस्थिति। तो ज्वालामुखी विस्फोट के लिए गैसों की उपस्थिति, खासकर जलवाष्प की उपस्थिति महत्वपूर्ण है। वर्षा का जल भूपटल की दरारों तथा रंध्रों के द्वारा पृथ्वी के आंतरिक भागों में पहुंच जाता है, वहां पर तापमान जो है वो अधिक हो जाता है और तापमान के अधिक हो जाने के कारण जो है जलवाष्प में बदल जाते हैं और समुद्र तट के निकट नजदीक समुद्री जल पर रीस कर नीचे की ओर चल जाता है और जलवाष्प बन जाता है। जब यह जलवाष्प बनता है तो उसका आयतन और उसका दबाव इतना बढ़ जाता है कि यह भूतल पर कोई कमजोर स्थान पाकर वहां से विस्फोट करता है और वहां से बाहर निकल आता है, जिसे कि हम ज्वालामुखी कहते हैं, ठीक है ना। यहां तक क्लियर है? ठीक है ना, यहां तक क्लियर है। चले आगे बढ़ते हैं। अब ये आपने स्क्रीन पर देखा जिसको मैं एस्थेनोस्फीयर के बारे में बात कर रहा था, ये आपके पृथ्वी, आपके स्क्रीन पर ये एस्थेनोस्फीयर दिख रहा है, ठीक है ना। ये आपको ओशनिक करंट्स दिख रहा है, ये आपका कॉन्टिनेंटल क्रस्ट दिख रहा है। अब यहां हम क्या देख रहे हैं कि इस स्थान पर जब कॉन्टिनेंटल क्रस्ट जो है और इसके नीचे आपका लिथोस्फीयर जब गया, ठीक है ना, तो ये आप देख रहे हैं दोनों प्लेटों का टकराव हुआ और आपकी जो ओशनिक क्रस्ट है वो नीचे की तरफ चली गई, क्योंकि इसका घनत्व ज्यादा होता है, कॉन्टिनेंटल क्रस्ट ऊपर की तरफ रहा। तो यहां आपका जो ये क्षेत्र है ये कमजोर क्षेत्र है और यहां से एस्थेनोस्फीयर से जो है वो magma जो है वो बाहर की तरफ निकलता है और ये आपको volcanic eruption की घटना जो है आपको देखने को मिलती है, ठीक है ना। क्लियर है। अर्थक्वेक के बारे में हम बात करेंगे। प्रशांत हर्ष पूछ रहे हैं कि सर क्या अर्थक्वेक के लिए भी यही रिस्पॉन्सिबल होता है? अभी हम थोड़ी देर में हम इस पे भी बात करेंगे, धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप हम लोग आएंगे, घबराइए मत, स्टेप बाय स्टेप जो हम आएंगे। अमन कह रहे हैं कि टीचर को स्मार्ट बोर्ड पे पढ़ाने की परमिशन नहीं है, स्मार्ट बोर्ड पे ही पढ़ा रहे हैं मित्र, ठीक है। सतीश विश्वकर्मा कह रहे हैं नो वरीज, ठीक है। तो आप लोगों को कैसे कैसा लग रहा है? और Unacademy का मैं एजुकेटर wifistudy के इस चैनल पे हर वीकेंड में मेरी मेरी प्रयास होगी कि मैं आप लोगों के लिए कुछ टॉपिक्स लेकर आऊं। और आप लोगों को अगर कुछ टॉपिक्स चाहिए, जैसे कि ज्योग्राफी का मैं एजुकेटर हूं तो ज्योग्राफी के कुछ टॉपिक्स आप चाहिए, जैसे कि अभी मैं volcano लेकर स्टार्ट ही कर रहा हूं आप लोग के साथ, ठीक है। तो आप लोग को चाहिए कि सर कुछ और टॉपिक भी लेकर डिस्कस कीजिए जिसमें हम लोग को डाउट है, तो आप लोग टॉपिक जो है मुझे कमेंट में बता दीजिए कि सर ये टॉपिक जो है इसको लेकर चलिए। अच्छा, दूसरा, आप लोगों ने सबने Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड किया है ना, तो Unacademy का जब लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लिया है तो Unacademy के लर्निंग ऐप पे आप लोग सर्च कीजिए मुझे anup upadhyay नाम से। किस नाम से सर्च करेंगे? Anup upadhyay नाम से आप ऐप पे सर्च कर लीजिए और मुझे वहां फॉलो कर लीजिए, जिससे क्या होगा कि देखिए आप लोग बहुत सारे एग्जाम दे रहे हैं और इस एग्जाम के लिए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो है करना बहुत जरूरी है। आपका एडमिशन है या नहीं है इससे कोई बात नहीं है, आप फ्री की क्लासेस कीजिए, ठीक है ना। मैं तो ये भी कह रहा हूं कि आप फ्री वाली क्लासेस भी कीजिए। Anup Upadhyay सर्च कीजिए, अनलॉक कोड आपसे मांगेगा तो आप अनूप टेन अनलॉक कोड डाल दीजिएगा और फ्री की क्लासेस देखिए चुपचाप। भाई जैसे करना है कीजिए, बस सिलेक्शन दीजिए, बस पढ़िए, खूब मन लगा के पढ़िए और खूब अच्छा रिजल्ट दीजिए। समझ रहे हैं ना आप लोग, ठीक है ना, क्लियर है सभी को? तो यहां तक हमने बात किया। अब एक प्रश्न आपने पूछा कि क्या भूकंप से भी इसका असर पड़ेगा, तो बिल्कुल पृथ्वी पर जो भूकंप की घटनाएं होंगी, ठीक है ना, इन भूकंप की घटनाओं के कारण भी अगर हम देखेंगे तो हमें ज्वालामुखी देखने को मिलेगा, ठीक है ना। तो ज्वालामुखी की प्रक्रिया से भूकंप हो सकता है, भूकंप की प्रक्रिया से ज्वालामुखी हो ऐसा जरूरी नहीं है, लेकिन जब भी ज्वालामुखी की घटना होगी, क्योंकि ज्वालामुखी की घटना में हम क्या देखेंगे कि पृथ्वी के अंदर के तरल पदार्थ, धूल कण, जलवाष्प, ये पृथ्वी के क्षेत्रों को तोड़कर बाहर की तरफ आएंगे तो भूकंप की घटनाएं जो है हमें देखने को मिलेगी, है ना। Sarvesh Rai sir it means the volcano is the plate conversion, ठीक है, ठीक है सर्वेश, क्लियर है। चले, तो भूकंप से भूपृष्ठ में विकार उत्पन्न होता है और भ्रंश पड़ जाते हैं और इन भ्रंशों से पृथ्वी के आंतरिक भाग में उपस्थित magma धरातल पर आ जाता है, जिससे ज्वालामुखी विस्फोट होता है, ठीक है ना। तो ज्वालामुखी विस्फोट के माध्यम से बाहर निकलने वाले जो पदार्थ हैं वो कौन-कौन से पदार्थ हैं? तो सबसे पहले अगर हम पदार्थों के बारे में बात करें तो ठोस पदार्थ है। तो ज्वालामुखी विस्फोट के माध्यम से बारीक धूल कण तथा राख से लेकर कई तरह के आपके जो शिलाखंड है, ये क्या होते हैं कि मटर के दाने की तरह, जिसको कि हम लैपली कहते हैं, ये 6 से 7 सेंटीमीटर या इससे अधिक मीटर व्यास के होते हैं। ये क्या होते हैं कि बाहर की तरफ आते हैं, जिसको कि ये शिलाखंड को हम ज्वालामुखी बम कहते हैं। और कभी-कभी बहुत छोटे और नुकीले शिलाखंड जो है वो lava से चिपक कर संगठित हो जाते हैं, जिसको कि हम ज्वालामुखी शंकुण यानी बोला जो वॉल्केनिक ब्रीशिया कहते हैं, ठीक है ना। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ से तरल पदार्थ भी हमें देखते हैं, जो तरल पदार्थ यहाँ से निकलते हैं, तो ज्वालामुखी से निकलने वाले तरल पदार्थ को हम क्या कहते हैं, lava कहते हैं। दो टर्म है आपके सामने, एक है magma जो आप लोग सुनते हो और दूसरा है lava. तो हो सकता है कि आपके दिमाग में प्रश्न आए कि सर magma और lava के बीच में क्या अंतर है। बहुत लोगों के दिमाग में प्रश्न होगा। विशाल सिंह बागी बलिया के तरफ से गुरुदेव को नमन बा, नमस्कार बागी बलिया के तरफ से, ठीक है, नमस्कार विशाल जी, ठीक है। अब आपका ये प्रश्न होगा, है ना, काफी सारे दिमाग में कि कभी हम सर हम पढ़ते हैं कि magma, कभी हम पढ़ते हैं lava, तो दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है सर? तो कौन कौन सुनना चाहता है भैया कि magma और lava के बीच में डिफरेंस क्या है? कौन कौन सुनना चाहता है, हाथ उठाओ। किसको किसको सुनना है कि what is the difference between ठीक है, what is the difference between the magma and lava, ठीक है ना। दिलीप जांगड़े पूछ रहे हैं कि सर जमीनी स्तर पे कंपन होता है वो भी वोल्केनिक के संकेत हो सकते हैं क्या? देखिए फिर से समझिएगा, अर्थक्वेक जो है volcanic eruption का रिजल्ट अर्थक्वेक हो सकता है, लेकिन अर्थक्वेक हो इसका मतलब जरूरी नहीं है कि volcanic eruption होगा। इस पे रहिएगा, जहां volcanic eruption होगा तो झटके लगेंगे तो आपका अर्थक्वेक होगा, ठीक है ना। अब इसको समझना है तो इसको दूसरे तरीके से समझिए। उल्टी उल्टी करते हैं ना आप लोग, वोमिटिंग होती है आप लोग को, है ना। अब मान लीजिए कि दो प्रक्रिया लेते हैं, एक है कि आपके पेट में गुड़गुड़ गुड़गुड़ हो रहा है, तो समझिए कि पृथ्वी के भी पेट में गुड़गुड़ गुड़गुड़ हो रहा है, तो पृथ्वी के पेट में गुड़गुड़ गुड़ को मतलब समझ लीजिए कि अर्थक्वेक। लेकिन क्या हर गुड़गुड़ के बाद उल्टी होती है क्या? हर गुड़गुड़ के बाद उल्टी होती है? नहीं होती है ना। लेकिन हर उल्टी जब होगी तो पहले क्या होगा आपका गुड़गुड़ गुड़गुड़ करेगा और झटके भी लगेंगे। सेम पृथ्वी के अंदर ये भी है। लेकिन मैंने एक प्रश्न पूछा आपसे, ठीक है ना, एक प्रश्न मैंने पूछा आपसे कि what is the difference between magma और lava, और ये हम लोग बार बार सुनते हैं कि magma और lava और magma और lava के बीच में डिफरेंस, ठीक है ना। तो magma और lava के बीच में डिफरेंस वैसा ही है। magma का मतलब समझ लीजिए कि एक वैसी लड़की जिसका विवाह नहीं हुआ है, ठीक है ना। ये लड़की कहाँ है? अभी अपने मायके में, ठीक है, बुआ किसी की भतीजी किसी की बेटी होती है, है ना। लेकिन अगर हम बात कर रहे हैं आपके, ठीक है ना, लेकिन अगर हम बात कर रहे हैं, क्या हम बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं कि सेम वही लड़की जब पहुंचती है अपने ससुराल तो क्या हो जाती है? किसी की भाभी हो जाती है, किसी की बीबी हो जाती है, किसी की चाची हो जाती है, किसी की मामी हो जाती है। तो उस लड़की के अंदर कोई परिवर्तन हुआ क्या? नहीं। सेम magma और lava के अंदर यही परिवर्तन है। पृथ्वी के अंदर जब ये गलित और पिघलित पदार्थ होंगे तो वो magma कहे जाएंगे, लेकिन जैसे ही उसके बाहर निकल के आ जाएंगे तो उसी का नाम क्या हो जाएगा? lava हो जाएगा। दोनों के बीच में बस इतना ही डिफरेंस है, पृथ्वी के अंदर magma और पृथ्वी के सतह के बाहर lava, ठीक है ना। क्लियर है? वीडियो नहीं चल रही है? चल तो रही है भाई, क्लियर है? चलिए, गैसीय पदार्थ कौन कौन से निकलते हैं? तो ज्वालामुखी विस्फोट के समय कई प्रकार के गैस निकलती हैं, जिनमें hydrogen sulphide, carbon carbon dioxide, hydrochloric अम्ल, अमोनिया क्लोराइड। गैसों में जलवाष्प का महत्व सबसे अधिक होता है और ज्वालामुखी से बाहर निकलने वाली गैसों में 60 से 90 परसेंट भाग जो है वो किसका होता है? जलवाष्प का होता है। ज्वालामुखी का वर्गीकरण अगर हम करें तो ज्वालामुखी के वर्गीकरण हम कर सकते हैं। सबसे पहला आपका है सक्रिय ज्वालामुखी। सक्रिय ज्वालामुखी के बारे में हम बात करें तो इस प्रकार के ज्वालामुखी में समय समय पर विस्फोट तथा उद्बोधन होता रहता है और lava, धुआं तथा अन्य पदार्थ बाहर निकलते रहते हैं तथा शंकु का निर्माण होता रहता है। इटली का एटेना ज्वालामुखी सक्रिय ज्वालामुखी का बेहतरीन उदाहरण है, जो कि 2500 वर्ष सो से भी सक्रिय है। सीसली द्वीप तथा स्ट्रॉम्बली ज्वालामुखी प्रत्येक पंद्रह मिनट के बाद फटता है और ये भूमध्य सागर का प्रस्ताव आपका प्रकाश स्तंभ के नाम से भी जाना जाता है। संयुक्त राज्य अमेरिका का सेंट हेलेना और फिलीपींस के पिंटाबो सक्रिय ज्वालामुखी के आपके उदाहरण हैं, ठीक है ना। इसके अलावा इक्वाडोर के दक्षिण भाग में स्थित आपका है और ये चमकती चोटी जिसको शाइनिंग पिक के नाम से भी जाना जाता है। दूसरा है आपका प्रसुप्त ज्वालामुखी यानी कि डॉर्मेंट volcano. दूसरा क्या है आपका? प्रसुप्त ज्वालामुखी या, ठीक है ना, डॉर्मेंट volcano, ठीक है ना। तो इस प्रकार की ज्वालामुखी में लंबे समय से आपका विस्फोट नहीं हुआ होता है, किंतु इसकी संभावना बनी रहती है। यह ज्वालामुखी जब कभी भी क्रियाशील होती है तो जन धन की अपार क्षति होती है। जापान का फ्यूजियामा, इटली का विसुवियस और इंडोनेशिया का कांक्रांता प्रसुप्त ज्वालामुखी का उदाहरण है। तीसरा आपका जो ज्वालामुखी है वो है आपका विलुप्त ज्वालामुखी या सुप्त ज्वालामुखी या एक्सटिंक्ट ज्वालामुखी। तो इस प्रकार के ज्वालामुखी के बारे में अगर हम बात करें दोस्तों, तो ये ज्वालामुखी जो है विस्फोट के बाद जो है प्राय बंद हो जाते हैं और भविष्य में कोई विस्फोट होने की संभावना यहाँ नहीं रहती है। ऐसे ज्वालामुखी के मुख का गहरा क्षेत्र धीरे धीरे क्रेटर झील के रूप में बदल जाता है, जैसे कि आपके स्क्रीन पर यह दिख रहा है, ठीक है ना। और भारत में भी आपको ऐसे उदाहरण आपको क्रेटर झील वाले ज्वालामुखी के दिखेंगे, ठीक है ना। तो क्रेटर झील के रूप में बदल जाता है और यहाँ पेड़ पौधे जो है उग जाते हैं, ठीक है ना। तो ये म्यांमार का पोपा ज्वालामुखी, एंडरबिग, आर्थर सीट, ईरान का देवमंद, कोहे सुल्तान विलुप्त ज्वालामुखी के उदाहरण है, ठीक है ना। बिल्कुल कुशाल शर्मा, magma अगर पृथ्वी के अंदर हो तो magma और बाहर जो है, ठीक है ना, बाद में कभी भी देख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर हम उद्गार के आधार पर अगर ज्वालामुखी का वर्गीकरण करें तो उद्गार के आधार पर केंद्रीय उद्गार वाली ज्वालामुखी, ठीक है ना। तो केंद्रीय उद्गार वाले ज्वालामुखी कौन सी ज्वालामुखी है, इसके बारे में अगर हम बात करें, बार बार कोई दिक्कत तो नहीं, बार बार ये बफर हो जा रहा है क्या, बफरिंग हो रही है क्या बार बार? तो केंद्रीय उद्गार वाले ज्वालामुखी, ऐसे ज्वालामुखी में उद्गार एक संकरी नली तथा द्रोणी के माध्यम से होता है और ऐसे ज्वालामुखी में lava के साथ काफी मात्रा में अगर हम बात करें तो lava के साथ गैस की मात्रा अधिक होने के साथ ऊपरी दबाव के कम होने के कारण lava तथा गैसें बड़े जोर से ऊपर की ओर क्या होती हैं, निकलती हैं, ठीक है ना। और जहां इनमें कमजोर कमजोर भूपटल मिलता है वहां इसे तोड़कर भयंकर ध्वनि के साथ बाहर की तरफ निकलती हैं। lava तथा अन्य पदार्थ आकाश में। आवाज सभी को आ रही है, वॉइस सभी को क्लियर है, एक बार बता दीजिए, वॉइस क्लियर है?
एक बार रिप्लाई कर दीजिए कि सभी कुछ क्लियर है, सभी को मेरी वॉइस क्लियर है, कुछ नेटवर्क इशू आ रहे थे बार बार, ठीक है। तो हमने कहा कि हवाई तुल्य, हम इस समय हम लोग जो बात कर रहे थे वो केंद्रीय उद्गार वाले ज्वालामुखी के बारे में हमने बात की और हमने कहा कि इसको छह वर्गों में जो है विभाजित किया गया है। तो हमने कहा कि एक है आपका हवाई तुल्य ज्वालामुखी उद्गार। तो हवाई तुल्य ज्वालामुखी उद्गार के बारे में जब हम बात कर रहे थे तो हवाई तुल्य ज्वालामुखी उद्गार के बारे में हम सभी को क्लियर है ना, एक बार मुझे रिप्लाई कर दीजिए आप लोग। लाइक शेयर करते रहिए सभी लोग, लाइक शेयर करते रहिए अपने सारे फ्रेंड्स के साथ, ठीक है ना। तो ज्वालामुखी के उद्गार में तरल lava की प्रधानता होती है और गैस की तीव्रता कम होती है और अतः ऐसी ज्वालामुखी में भीषण विस्फोट कम हो कम ही होते हैं। तरल lava ज्वालामुखी वीवर अथवा गौर निकासी तेजी से निकलता है और दूर दूर तक फैल जाता है और इस प्रकार उद्गार मुख्यतः हवाई द्वीप में होते हैं, जिस कारण से इन्हें हवाई तुल्य ज्वालामुखी उद्गार कहा जाता है। हवाई द्वीप के मना लोआ और किलुआ इनके मुख्य उदाहरण हैं। इसके आधार अलावा अगर हम बात करें तो कोलंबिया के पठार तथा आइसलैंड जो है इसके उदाहरण हैं। अगला जो है आपका स्ट्रॉम्बली तुल्य ज्वालामुखी के बारे में हम बात करें तो स्ट्रॉम्बली तुल्य जो ज्वालामुखी, इस प्रकार के ज्वालामुखी उद्गार में हवाई तुल्य की अपेक्षा बेसाल्ट lava अधिक तेजी से प्रवाहित होता है और जब कभी lava या गैसें के मार्ग में अवरोध होता, जैसे कि मान लीजिए कि उसके मार्ग में अगर अवरोध उत्पन्न हो जाता है तो भयानक विस्फोट होता है, जिसके कारण तरल lava के साथ साथ कुछ विखंडित पदार्थ जैसे स्कोरिया, झमक, ज्वाला बम, धूल निकलते हैं और इस तरह के ज्वालामुखी भूमध्य सागर के उत्तर में स्थित है और इन ज्वालामुखी के उद्गार के कारण प्रज्वलित गैसें ऊपर की तरफ उठती हैं और ये रात के समय लाल दीप्त दिखाई देती है। इसी कारण से भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ भी कहा जाता है। किसको? स्ट्रॉम्बोली को। इसके बाद है आपका वल्केनियन तुल्य ज्वालामुखी उद्गार। तो वल्केनियन तुल्य ज्वालामुखी से निकलने वाली lava चिपचिपा और लेसदार होती है, ठीक है ना, जो शीघ्र ही ज्वालामुखी के द्वार पर जमकर मार्ग को अवरुद्ध कर देती है और जब तक नीचे से अधिक मात्रा में गैस एकत्रित होती है तो अत्यधिक शक्ति के साथ ऊपर अवरोध को हटा देती है। परिणाम स्वरूप ऐसे ज्वालामुखी में भयंकर विस्फोट होता है और राख धूलयुक्त गैसों के बादल जो हैं वो ऊपर की तरफ उठते हैं और दूर से फूल गोभी के समान जो है आप देखेंगे कि ये जो फिर ऐसे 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 इस प्रकार के सामान का जो है वो स्ट्रक्चर निर्माण करेंगे, ठीक है ना। तो इस प्रकार के जो ज्वालामुखी हैं वो इंडोनेशिया के काकरांता ज्वालामुखी में 1833 में इस प्रकार के ज्वालामुखी जो है इनका उद्गार हुआ है, ठीक है ना। इसके बाद देखें विशेषवत तुल्य ज्वालामुखी, ठीक है ना। तो इस प्रकार के उद्गार वाले में lava अधिक गैसयुक्त होता है जिससे भयानक विस्फोट होता है। lava के साथ गैस तीव्र गति के साथ बाहर निकलती है, ठीक है ना, कौन सा? विशुवियस। और आकाश में अधिक ऊंचाई तक बादलों की भांति छा जाती हैं और ये बादल इतने घने होते हैं कि इनमें कोई वस्तु जो है वो दिखाई नहीं देती है। सर्वप्रथम इस प्रकार के ज्वालामुखी उद्गार विशुवियस में वर्ष 1872 में हुआ था और इस कारण इसको विश्वेश्वर तुल्य ज्वालामुखी कहा जाता है। अगला है आपका पीलियन तुल्य ज्वालामुखी उद्गार। तो ये सबसे अधिक विनाशकारी ज्वालामुखी होते हैं क्योंकि इनका उद्गार सबसे अधिक भयंकर तथा भीषण होता है। इससे निकलने वाला ला-, lava जो है वो अधिक चिपचिपा होता है, यानी कि इसके अंदर सिलिका की मात्रा जो है वो अधिक होती है और सिलिका की मात्रा अधिक होने के कारण क्या है, ये लेसदार होता है और वीवर पर lava की मोटी और कठोर परत जो है वो जम जाती है। अगले उद्गार के समय गैस की तेज गति के कारण ये परत टूट जाती है और ज्वालामुखी से lava तथा अन्य पदार्थ जो है वो भयंकर ध्वनि के साथ धरातल पर आ जाते हैं और गैसों के कारण ज्वालामुखी के द्वारा निर्मित बादल प्रकाश युक्त हो जाता है। और इस तरह के ज्वालामुखी के उद्गार जो है 8 जुलाई 1902 को पश्चिमी द्वीप समूह के मार्टिनिक द्वीप पर स्थित माउंट पीली ज्वालामुखी पर हुआ था और उसी के कारण इसे पीलियन तुल्य ज्वालामुखी भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है कि पीलियन तिल ज्वालामुखी कहा जाता है, ठीक है ना। Manish Patel, Manisha Patel, please answer my question. Surendra SK, <laughs> ठीक है। वाईफाई के बच्चों के बारे में कुछ नहीं, क्या बोलना है भैया, वाईफाई बच्चों के बारे में कुछ नहीं बोलता है, क्या बोलना है पहले तो आप <laughs> बताइए। वाईफाई के बच्चे बहुत अच्छे हैं, आप लोग बहुत शानदार स्टूडेंट्स हो, ठीक है, और आप लोग के अंदर काबिलियत है कि आप बहुत ऊंचाई तक जाओगे, ठीक है, और आप वाईफाई का नाम रोशन करोगे, अपना नाम रोशन करोगे, अपने परिवार का नाम रोशन करोगे, अपने माता पिता का रोशन करोगे नाम, और जिस चीज़ के लिए आप लोग लगे हुए हो वो सपने आपके जल्द ही सजग हो जाएं, है ना, जल्द ही आपके सपने जो हैं वो पूरे हो जाएं। और ऐसी ही मेरी शुभकामना है आप सभी के लिए, है ना। सभी लोग खुश रहो और सभी लोग अपने लक्ष्य को तुरंत जो है वो प्राप्त करें, ठीक है, ठीक है। अगला है क्या कि ज्वालामुखी में सर गोल्ड, आयरन, सिल्वर। देखिए जो ज्वालामुखी, देखिए ज्वालामुखी से जो चट्टानें होती हैं वो सब प्राथमिक चट्टानें होती हैं, प्राइमरी स्टोन्स होते हैं, जैसे कि इग्नियस रॉक्स हो जो है, जिसको इग्नियस रॉक्स कहते हैं, आग्नेय चट्टान कहते हैं। और आग्नेय चट्टान जो है वो जब ज्वालामुखी के द्वारा जो चट्टान बनती है पृथ्वी के अंदर बनती हैं तो इसे हम ग्रेनाइट चट्टान कहते हैं, और पृथ्वी के ऊपर अगर बनती हैं, ठीक है, तो इसे हम बेसाल्टिक चट्टान कहते हैं। और इसके अंदर आपको मिनरल्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि आपने कहा ना कि आयरन ओर और ये सब, लेकिन इसके अंदर आपको, अ, जो है पेट्रोलियम और गैस जो है वो देखने को नहीं मिलेंगे, ठीक है ना, ठीक है ना। गोरखपुरिया सोहन चौरसिया, ठीक है, तो ये आपको, ये जो है आपको देखने को नहीं मिलेंगे। तो ये मैंने आपका उत्तर दे दिया मनीषा पटेल जी। और भी कोई आपके प्रश्न हो तो आप लोग प्रश्न करते रहिए। देखिए मैं बार बार प्रश्न की तरफ अगर जाऊंगा तो यहां से मैं फिर डिस्ट्रैक्ट हो जाऊंगा, है ना, क्योंकि लंबा टॉपिक और मैं सोच रहा हूं कि पूरे ज्वालामुखी को एक ही जगह पे कवर कर दिया जाए, क्योंकि आपका समय बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ना, आप लोग का बहुमूल्य समय, और समय से बड़ा कुछ नहीं होता है, है ना।
खोया हुआ धन जो है उसको हम अर्जित कर सकते हैं, लेकिन खोया हुआ समय जो है उसको वापस लाना बड़ा मुश्किल होता है, है ना। तो मेटल नहीं सकता, बिल्कुल बिल्कुल जो भी है उसमें मेटल जरूर आपको निकलता है, ठीक है, लेकिन उसमें, ठीक है ना, मिनरल्स जरूर आपके निकलते हैं। किसमें? आपके इग्नियस रॉक्स में, जो इग्नियस रॉक्स है जिसमें हम ग्रेनाइट या बेसाल्ट के रॉक्स कहते हैं, ठीक है। अब जैसे कि आप दक्कन के पठार वाले आप देखिए तो वहां आपको देखिए कि आपको गोल्ड माइंस और ये सारी चीज नजर आएंगे, ठीक है। लेकिन दक्कन के पठार जो कि आपका क्या है, इग्नियस रॉक्स का एग्जाम्पल है, वो बेसाल्टिक रॉक्स है, लेकिन उस जगह पे अगर आप जाएंगे दक्कन के पठार या दक्कन प्लेटू पे, तो आपको क्या है, वहां आपको पेट्रोकेमिकल पेट्रोलियम्स नजर आएंगे क्या, ठीक है, नहीं नजर आएंगे ना, उसके लिए आपको सेडिमेंट्री रॉक्स के वाले एरिया में जाना होगा, ठीक है ना, क्लियर है। तो इसके अलावा हम पीपलियन तुल्य पे थे, और इसके बाद पीलियन तुल्य ज्वालामुखी उद्गार के बारे में अगर हम बात कर रहे हैं तो इस प्रकार के ज्वालामुखी उद्गार में वाष्पयुक्त गैस गोलाकार रूप में कई किलोमीटर के ऊंचाई तक छा जाती है, और ऐसे उद्गार में निकलने वाले पदार्थों में धूल की अपेक्षा विखंडित पदार्थों की मात्रा अधिक होती है। और इस प्रकार का उद्गार पिलनी महोदय ने 1879 में विसुवियस ज्वालामुखी उद्गार के समय देखा था, जिसका नाम पिलियन तुल्य ज्वालामुखी हुआ। इसके बाद है दरारी उद्गार वाले ज्वालामुखी। तो दरारी उद्गार वाले ज्वालामुखी के बारे में अगर हम बात करें, ठीक है ना, तो दरारी इस प्रकार के उद्गार में lava एक छिद्र से निकलता है, बल्कि किसी दरार या कई दरारों से होकर निकलता है। नाम से ही समझ में आ रहा है क्या है, दरारी, ठीक है ना। तो मान लीजिए कि पृथ्वी का ये पूरा लेयर है, तो यहां से दरार बन गया तो यहां से आपका ज्वालामुखी निकल गया, यहां से दरार बना तो यहां से निकल गया, यहां से निकल गया, तो कई दरारों से निकलता है, इसलिए इसे दरारी उद्गार वाले ज्वालामुखी कहते हैं, ठीक है ना। इसलिए इसे क्या कहते हैं कि दरारी उद्गार वाले ज्वालामुखी कहते हैं। और इस प्रकार के उद्गार में lava एक छिद्र से नहीं निकलता बल्कि कई दरारों से निकलता है। और दरारे उद्गार से निकलने वाले lava जो होते हैं वो क्या होते हैं, पतले होते हैं। देखिए गाढ़े होंगे तो क्या हो जाएंगे, वो उसी दरार में जम जाएंगे, पतले होते हैं तो निकलते हैं। अतः दरारे उद्गार के शंकुओं तथा एवं पहाड़ों के बजाय ज्वालामुखी में पठार का निर्माण होता है। और भारत का प्रायद्वीपीय पठार जो है, ठीक है ना, जो कि मैंने दक्कन प्लेटू का नाम लिया, ठीक है, संयुक्त राज्य अमेरिका का कोलंबिया पठार और ब्राजील का पठार, ये सारे जो हैं वो आपके दरारीय पठार के जो उदाहरण है, ठीक है ना। सोनी राठौर गुड इवनिंग, ठीक है। इसके अलावा हम बात करें पंक ज्वालामुखी, तो इस प्रकार के ज्वालामुखी उद्गार जो है वो पेट्रोलियम तथा प्राकृतिक गैस उत्पादक क्षेत्रों में पाए जाते हैं। इनमें गैस के साथ साथ रेंट एवं मृत्तिका भी मिलती है, जो जल में घुलकर पंख का निर्माण यानी कि पांकी का निर्माण, पांक समझते हैं ना, मड का निर्माण करते हैं, ठीक है। तो इसे क्या कहते हैं, मड volcano कहते हैं। क्या कहते हैं इसे, मड volcano कहेंगे। और ये कैस्पियन सागर के निकट बाकू तेल क्षेत्र में या बो, बोगा पंख ज्वालामुखी जो है इसके उदाहरण है, ठीक है ना। इसके अलावा आपके वोल्केनिक लैंडफॉर्म के बारे में अगर हम बात करें तो पृथ्वी के अंदर अगर आपके लैंडफॉर्म्स हो, जिसको कि हम इंट्रूसिव वोल्केनिक लैंडफॉर्म कहते हैं, तो ये आपके उदाहरण कौन कौन से हो गए। तो आपको देखो जैसे कि आपको क्या दिख रहा है, प्लूटॉन दिख रहा है, सील दिख रहा है, डाइक दिख रहा है, लैकोलिथ दिख रहा है, बैथोलिथ दिख रहा है, लैपोलिथ दिख रहा है। ये पृथ्वी के अंदर के उदाहरण है। पृथ्वी के बाहर के अगर हम बात करें, जिसको कि हम एक्सट्रूसिव लैंडफॉर्म्स को कहेंगे, तो ये आपका composite volcano, lava mesa, cinder cone हो गया, lava प्लेट्यू हो गया, ash cone with volcanic dome हो गया, वोल्केनिक नेक रेडियंस हो गया, ठीक है ना, काल्डारा हो गया, ठीक है ना। तो ये सारे जो है एस फ्लो, तो ये सारे जो है पृथ्वी के बाहर के आपके निर्माण है, ठीक है ना। अगर इसके अलावा वोल्केनिक के बारे में अगर हम बात करें दोस्तों, ठीक है ना, तो अगर हम पूरे वर्ल्ड वाइड अगर हम बात करें ज्वालामुखी के प्रसार के बारे में, तो ज्वालामुखी का वैश्विक वितरण अगर देखें तो प्लेट विवर्तनिकी के आधार पर अगर हम देखें तो 80% ज्वालामुखी का जो विवर्तनिकी वितरण जो होता है, ठीक है ना, तो ये आपके विनाशात्मक किनारे पे होते हैं सबसे ज्यादा। उसके बाद 15% जो है वो रचनात्मक किनारे पे होते हैं और 5% जो है वो आपके आंतरिक भागों में पाए जाते हैं। विभिन्न अगर हम ज्वालामुखी पेटियों के बारे में अगर हम बात करें, विश्व के विभिन्न ज्वालामुखी पेटियों के बारे में, तो प्रशांत महासागरीय क्षेत्र है जहां के आपके ज्वालामुखी क्षेत्र के लगभग दो बटा तीन भाग जो है वो आपके प्रशांत महासागरीय क्षेत्र में है, ठीक है ना। फिर उसके बाद मध्य महाद्वीपीय यहाँ अगर हम देखें तो आपका यूरेशियन हो गया, अफ्रीकन हो गया, इंडियन प्लेट हो गया, ठीक है ना। इसके अलावा अगर हम बात करें तो मध्य अटलांटिक मेखला क्षेत्र है, तो ये आप अपना देखिए, ये रिंग ऑफ फायर का जो क्षेत्र आपको दिख रहा है, यहाँ सबसे ज्यादा आपको क्या है, वोल्केनिक एक्टिविटी देखने को मिलती है। तो ये रहा आपका volcano का क्लास, जिसको कि मैंने कोशिश किया कि कम समय में आपके पूरे volcano को कवर कर दिया जाए। कैसी लगी क्लास जरूर बताइएगा। और प्लस क्या अगर आपने सब्सक्रिप्शन नहीं लिया, सबसे पहले तो आप लोग Unacademy के लर्निंग ऐप पर मुझे सर्च करके मुझे फॉलो कर लीजिए, anup upadhyay के नाम से मुझे आप लोग सर्च कर लीजिए और मुझे फॉलो कर लीजिए कि जितनी भी आपको फ्री क्लासेस है उस फ्री क्लासेस का आप लाभ उठाइए। खासकर उत्तर प्रदेश में होने वाली जितनी परीक्षाएं हैं उस उत्तर प्रदेश में होने वाली परीक्षाओं का आप लोग लाभ उठाइए। प्लस के फायदे के बारे में बात करें तो learn live from the comfort of your home, unlimited access to all courses, India's top educators at one platform, executive coverage of syllabus है, कंप्लीट एग्जाम प्रिपरेशन करने को मिलेगा आपको, रेगुलर डाउट क्लियरिंग सेशंस मिलेंगे, लाइव टेस्ट सीरीज मिलेगा, स्टडी मटेरियल्स पीडीएफ फॉर्मेट में मिलेंगे, आंसर राइटिंग सेशंस है और मेंटरशिप गाइडेंस प्रोग्राम है। मतलब समझिए कि प्लस क्लास एक और फायदे अनेक, ठीक है ना। इसके अलावा हम बात करें दोस्तों तो प्रगति यूपीपीएससी आरओ और एआरओ के नाम से जो है प्लस टेस्ट सीरीज चल रहा है, जो कि 19 जून से स्टार्ट हुआ और 25 जुलाई यानी कि आज लास्ट डेट है, ये चल रहा है, स्टूडेंट इसको दे रहे हैं। इसके अलावा लक्ष्य यूपीपीएससी मेंस पे भी देखिए बहुत विस्तृत तरीके से तैयारी कराई जा रही है, मात्र सात हजार पाँच सौ साठ रुपए में बहुत शानदार तरीके से तैयारी कराई जा रही है, जिससे कि आपका एग्जाम जो है वो बहुत अच्छे से निकल जाए। आप लोग अपने माता पिता के सपने को पूरा कीजिए। कोरोना का काल महामारी में जिस समय पूरा विश्व जो है वो झेल रहा, हम लोग खासकर स्टूडेंट और टीचर जो हैं जो कि ऑफलाइन से इस ऑनलाइन के माध्यम में जुड़े, लेकिन उसके बाद भी हम लोगों ने ऑनलाइन माध्यम में एक मानक बना के रखा है कि जिससे कि अपने स्टूडेंट को हम क्वालिटी मेंटेन करके रखें और स्टूडेंट भी रिजल्ट दे रहे हैं। आप लोग देख रहे हैं, आप लोग खुद ही महसूस कर रहे होंगे कि कितनी अच्छी क्वालिटी के साथ Unacademy आप लोग के साथ जुड़ा हुआ है और कितना क्वालिटी मेंटेन करके रख रहा है। जैसे कि यहाँ ऑप्शनल कोर्स भी आपको देखने को मिल रहे हैं। इसके अलावा यूपीपीएससी प्रीलिम्स के लिए बैच है, छब्बीस जुलाई से स्टार्ट है। ये पूरी टीम है, बहुत शानदार जानदार टीम है दोस्तों, जिसके साथ आप लोग जुड़ सकते हैं। वेडनेसडे से एक बैच और भी स्टार्ट हो रहा है जो कि आपका लक्ष्य यूपीपीएससी बारह महीने का बैच है, ठीक है। अगर आप यूपीपीएससी और यूपी ट्रिपल एससी का सब्सक्रिप्शन लेते हो ना दोस्त, जिसके लिए आपको कोड क्या यूज करना है, A N U P one zero Anup ten, तो आप समझिए कि आपको यूपी upper, lower PCS, RO ARO, UPSI, UPPSC PET, लेखपाल, बीओ, ऑप्शनल पर सब कुछ का फायदा मिलेगा। फी कितना? नाम मात्र का फीस है। 24 महीने का 8,400, 12 महीने का 7,000 रुपया, 6 महीने का 5,600, 3 महीने का 3,500 और 1 महीने का 1,400। और जैसे ही कोड यूज करोगे, क्या कोड यूज करना है एक बार कमेंट्स में आप लोग सभी लोग बता दीजिए, कोड क्या यूज करना है, अनुप टेन। जैसे ही ये कोड यूज करोगे मेरे दोस्त, वैसे ही एकदम सस्ते में, सोचिए 7,560 में तो गोरखपुर में, इलाहाबाद में, लखनऊ में जाके, मुखर्जी नगर में जाके आप कमरा भी लोगे तो मकान मालिक भी हर दूसरे दिन आपको टोकेगा, ए, अगले महीने का किराया नहीं दिया रे बबुआ तुम। लेकिन यहाँ 7,560 में 2 साल तुमको कोई नहीं टोकेगा, तुम दबा के पढ़ाई करोगे, है कि नहीं? गौरव मिश्रा कह रहे हैं गुटखा, अरे गुटखा हम नहीं खाते अरे गधा, ठीक है। इसके अलावा हम 12 महीने की बात करें तो 6,300, 6 महीने की बात करें तो 5,040, 3 महीने की बात करें तो 3,150 और 1 महीने की बात करें तो 1,260 रुपए, ठीक है। इसके अलावा यूपी और बिहार के स्टूडेंट्स के लिए ये है, जिसमें यूपी बिहार के लिए आपका live classes, test series, structured courses, unlimited access करने को मिलेगा, जिसमें 6 महीने की फीस 7,960, 12 महीने की 10,620 और 24 महीने की फीस 14,620 है। कोड यूज करने पे आपको लाभ मिलेगा। और वीडियो को लाइक करना भूल गए हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए इस चैनल को, बेल आइकन दबा दीजिए। और बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को अपना बहुमूल्य समय देने के लिए, ठीक है। मिलते हैं फिर अगले वीकेंड पर कुछ नए ज्योग्राफी के टॉपिक के साथ, कुछ नए करंट इशू के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, आप अपना और अपने परिवार का ध्यान रखिए और अपने सपने को जीवंत रखिए। 2021 को बेरोजगारी मुक्त भारत बनाइए और इस बार रोजगार पाना है, बेरोजगारी का कलंक मिटाना है। इसी प्रण के साथ विदा लेता हूं मैं आपके साथ। जय हिंद, जय भारत।